सुप्रभात बच्चों, आज दिनांक है तेईस फरवरी 2021। आज हम वर्कशीट करने वाले हैं पाठ सात की, ठीक है। जो पाठ सात है वो उसका नाम है तीन मूर्ख। मैं आपको बता देती हूँ, पेज नंबर है फिफ्टी। तीन मूर्ख। हमने बहुत अच्छी जो है एक कहानी पढ़ी थी, ठीक है। अब मैं आशा करती हूँ कि आप भूले ना होंगे, ताकि आप बहुत आसानी से इनके उत्तर दे दें। फिर से अगर मैं वो कहना चाहूँगी, नहीं पढ़ा है, भूल चुके हैं, तो एक बार पुनः इस पाठ को पढ़ लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आपको 10 से 15 मिनट लगेगा पाठ पढ़ने में, बट आपको आसानी हो जाएगी जो वर्कशीट के प्रश्न हैं उनका उत्तर देने के लिए, ठीक है। चलिए, तो पहली वर्क पहला प्रश्न है, दिए गए शब्दों के अर्थ लिखूं, ठीक है। तो जैसे हम हमेशा शब्दार्थ पढ़ते आए हैं, ठीक उसी प्रकार आपकी बुक में भी शब्दार्थ दिए हैं। बुक में दिए हैं तो पहले आपको नहीं याद है तो याद करिएगा, उसके बाद उत्तर दीजिएगा, देख देख के मत लिखिएगा। ये समझिए कि आपका छोटा सा टेस्ट चल रहा है ये। आश्चर्य, आश्चर्य का अर्थ क्या होता है? मासूमियत, घुड़सवार और गुस्ताखी, है ना। तो आपको इनके अर्थ याद करने हैं, नहीं याद है तो याद करने हैं और फिर बिना देखे आपको लिखना है। पेरेंट्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि इस तरीके से बच्चों को थोड़ा सा एक्सरसाइज कर, करवाइए, रिवीजन करवाइए इन चीज़ों का, ताकि उन्हें भी एग्ज़ाम में जो है उत्तर देने में आसानी हो। प्रश्न दूसरा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। अब जिसने पाठ पढ़ा है उस वो बच्चे इन प्रश्नों का उत्तर ज़रूर दे, दे देंगे, क्योंकि जो दो तीन प्रश्न हैं वो मैंने बुक में से लिया है, आपके कॉप मतलब पाठ में से लिए हैं, अलग से दिया हुआ नहीं है ये प्रश्न, तो आपको इनके उत्तर देना है। सिक्का कहाँ खोया था, कहाँ खो गया था सिक्का, ये आपको पाठ पढ़ना है और फिर इसका उत्तर देना है। ख, बीरबल ने तीसरा मूर्ख किसे बताया? जब वो पूरी कहानी हुई, सिक्का घुमा, वो ये ढूंढने लगे, वो ढूंढने लगे और बहुत सारी चीज़ें हुई इस बीच में, तो फिर तीसरा मूर्ख जो है बीरबल ने किसको बनाया था, ये आपको बताना है। आदमी पेड़ के नीचे सिक्का क्यों नहीं ढूंढ रहा था, है ना। अब आपको बताना है कि जो आदमी था वो अपना सिक्का पेड़ के नीचे क्यों नहीं ढूंढ रहा था, क्यों नहीं उसने पेड़ के नीचे देखा और यहाँ वहाँ देखने लगा। घुड़सवार ने गट्ठर सिर पर क्यों रखा हुआ था, क्यों रखा था, जल्दी से बताइएगा आप और लिखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं प्रश्न तीसरे की ओर। नीचे दिए गए शब्दों में उचित जगह पर जो है अम की मात्रा है ये, है ना? ये चंद्र बिंदु है या फिर आधा चंद्र बिंदु लगाकर लिखो। आपको शब्द दिए हैं। पसद, माँ, बाल, आँख आँख, पतंग, कापी, हंसना, काफ़ी काफ़ी, ठीक है हाँ। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। पसद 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 क्या है? पसद कोई शब्द है? नहीं, वो होता है पसंद। तो आप में यहाँ पे अम की मात्रा लगेगी तो कहाँ पे लगेगी आपको देखना है। माँ, हम माँ कैसे लिखते हैं? सिर्फ़ माँ में आ की मात्रा लिखते हैं या फिर और कुछ भी ऊपर नीचे कुछ लगता है उसमें? जी हाँ, लगता है उसमें चंद्र बिंदु। तो आपको देखना है कि कहाँ पे किस जगह अम की मात्रा लगेगी, चंद्र बिंदु लगेगा और आधा चंद्र बिंदु लगेगा। मैं आपको फिर से बताती हूँ, आधा चंद्र बिंदु जो है वो जब हम इंग्लिश के शब्द हिंदी में लिखते हैं, इंग्लिश के वर्ड्स जब हिंदी में लिखते हैं, जैसे कि कॉपी, कॉफ़ी, है ना, इस तरीके से, वहाँ पे आधा चंद्र बिंदु आता है, तो आपको ध्यान से लिखना है। प्रश्न चौथा है, सर्वनाम की परिभाषा लिखते हुए उसके उदाहरण लिखिए। तो आपको सर्वनाम क्या है मैं आपको फिर से बताती हूँ, पेज नंबर 54 पे जो है आपको परिभाषा उसकी दे के रखी हुई है, ठीक है। आपको उसकी परिभाषा लिखनी है कि क्या बोला जाता है सर्वनाम और उदाहरण जैसे कि क्या होते हैं सर्वनाम, यह, वह, उसका, किसकी, उसकी, तुम, तुम्हारा, मैं, इस तरीके से, ठीक है। और प्रश्न पांचवा है, गाय पर पाँच पंक्तियाँ लिखो। गाय के बारे में आप जानते हैं गाय किस तरीके से दिखती है, गाय से हमें क्या-क्या चीज़ें मिलती है, क्या मदद करती है गाय हमारी। तो आप अपने शब्दों में उस पर पांच लाइनें, पांच पंक्तियाँ ज़रूर लिखेंगे, ठीक है। थोड़ी-थोड़ी आप राइटिंग प्रैक्टिस करिए तो आपको आ, अच्छा रहेगा, आप अपने शब्द धीरे-धीरे सुधार पाएंगे लिखने के लिए और मात्राएं भी मिस्टेक जो है वो कम होगी, ठीक है। तो ये आज आपको इतना करना है वर्कशीट में, ध्यान से करिएगा, है ना, ठीक है। अब मैं रखती हूँ, बाय बाय।